इंडिया में सबसे सस्ती स्पोल्ट बाईके कौन सी हैं आज मैं आपको यही बताऊंगा इंडिया की सबसे सस्ती स्पोल्ट बाईके जी हाँ और मैं 10 बाईके बताऊंगा इसमें 10 वे नमबर पर इस लिस्ट में सबसे महंगी बाईक आएगी जो इस लिस्ट में महंगी है और कीमत है 6,24,000 रुपे की और बाइक में 649 CC का पैरलल ट्विन मोटर इंजन मिलता है जिसके पावर है 66.4 BHP की और बाइक में डिस ब्रेक और ABS ब्रेक मिलते हैं और बाइक में ट्विन फूल LED हैडलाइट्स मिलती हैं इसकी वज़े से इसकी लोकिंग और बेहतरिन हो जाती है औ और बाइक में तीन कलर का ओप्शन मिलता है फिर एक KTM RC 390 इस बाइक का भी एक ही वेरियंट मिलता है जिसकी कीमत है 25,490 रुपे की और बाइक में 373 CC का सिंगल सिलेंडर लिक्विट कोलेंड इंजन मिलता है जिसकी पावर है 43 BHP की और बाइक में डिस ब्रेक और ABS ब्रेक म इन फ्रेंट मिलती है इसकी वज़े से इसकी लुकिंग एग्रेसिव हो जाती है और बाइक में दो कलर का ओप्शन मिलता है फ्रेट टीवेस अपाची आरार 310 आरार 310 में भी एकी वेरियंट मिलता है जिसकी कीमत है 27,492 में रुपे की और बाइक में 312.2 CC का सिंगल सिलें इस स्मार्ट एक्स कनेक्ट टेकनोलोजी मिलती है जिसकी वज़े से आप अपना मुबाइल बाइक से कनेक्ट कर सकते हैं इससे आपको कोल वेगरा पता लग जाएगी किसकी आ रही है किसकी नहीं और बाइक में 2 कलर का ओप्शन मिलता है फ्रेक केटियम RC200 इस बाइक का भी इंडिया में एकी वेरियंट जिसकी कीमत 2,1,190 रुपे की और बाइक में 199 CC का सिंगल सिलेंडर फ्यूल इंजेक्टिड इंजिन मिलता है इसके पावर है 24.6 BHP की और बाइक में डिस ब्रेक दोनों तरफ आगे और बीचे और बाइक की लुकिंग काफी अग्रेसिव और बहत्रीन है और इस बाइक में भी दो कलर का ओप्शन मिलता है फिर इस सूजो की जिकसर SF250 SF250 इंडिया में दो वेरियंट में मिलती है जिसकी कीमत है एक की 1,87,844 रुपे की दूसरे की 1,88,646 रुपे की जो कीमत है वो एक्शोरूम कीमत है दिल्ली के हिसाब से लेकिन इंजिन दोनों में सेम मिलता है जो की 249 CC का 4WAL SOHC सिंगल सिलेंडर ओयल कूल इंजिन मिलता है इसकी पावर है यानि की BHP 26.1 की और बाइक में डिस ब्रेक दोनों तरफ और ड्यूल चैनल ABS ब्रेक और बाइक की लुकिंग काफी बहत्रीन है और तीन कलर का ओप्शन मिलता है बाइक में रेक केटियम RC 125 इस बाइक का एकी वेरियंट मिलता है जिसकी कीमत 1,69,799 रुपे की और बाइक में 124 CC का सिंगल सिलेंडर इंजिन मिलता है जिसकी पावर है 14.3 BHP की और बाइक में डिस ब्रेक जिसके साथ सिंगल चैनल ABS ब्रेक भी मिलते हैं बाइक की लुकिंग काफी बह बाइक में दो कलर का ओपिशन मिलता है फिर यह बजाज पलसर RS200 RS200 में एकी वेरियंट मिलता है जिसकी कीमत 1,52,490 रुपे की और बाइक में 199.5 CC का फ्यूल इंजेक्टिट फॉर्वाल लिक्विट खोलेंड इंजिन मिलता है जिसकी पावर है 24.2 BHP की और बाइक में डिस इसके साथ इसमें सिंगल चैनल ABS ब्रेक मिलते हैं बाइक की लुकिंग काफी अच्छी है और स्पोल्टियर बाइक है बाइक में 6 कलर का ओप्शन मिलता है फिर यह यामा YZ-F R15 V3 यह बाइक काफी पॉपलर बाइक है इंडिया में इसमें तीन वेरियंट मिलते हैं बाइक में जिसकी कीमत है 1,48,550 रुपे से लेके 1,500,000 रुपे तक की और बाइक में 150 CC का पैट्रोल इंडियन जिसकी पावर 18.3 BHP की बाइक में डिस ब्रेक आगे और पीछे और इसमें इसके साथ आपको ड्यूल चैनल ABS ब्रेक मिलेंगे बाइक की लुकिंग काफी बेहत्रिन है जैसे मैं आपको बता है ये इंडिया में काफी पॉपुलर बाइक है और बाइक में तीन कलर का उप्शन मिलता है प्रेस सूजो की जिक्सर SF इस बाइक का एकी वेरियंट मिलता है जिसकी कीमत 1,26,350 रूपे की है और बाइक में 155 CC का सिंगल सिलेंडर पैट्रोल इंजन मिलता है जिसकी पावर 13.4 BHP की ये बाइक दूसरी पोजिशन पर आई है इतने प्राइज में और बाइक में डिस ब्रेक में मिलते हैं दोनों तरफ और बाइक की लुकिंग काफी अच्छी है और स्पॉल्ड एर लगती है इस बाइक में तीन कलर का उप्शन मिलता है अब आई ये आखरी बाइक और सबसे सस्थी बाइक वह है हीरो एक्स्ट्रीम 200S ये बाइक इंडिया में सबसे सस्थी स्पॉल्ड बाइक है जिसकी लुकिंग और बोड़ी काफी बेहत्रीन है और एकी वेरियंट मिलता है जिसकी कीमत है एक लाग सातरा जार तालीस रुप पिक की और बाइक में डिस ब्रेक भी मिलते है इस बाइक में तीन कलर का उप्शन मिलता है तो मैंना आपको सबसे सस्थी स्पॉल्ड बाइक है जो ये ये है आपको इन में से सबसे बेहतरीन बाइक कौन से लगती है अपने हिसाब से बताईए